माय डियर फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे what are the basic objectives of entrepreneurial development programs, यानी कि objectives क्या हैं Entrepreneurial development programs के objectives क्या हैं। ठीक है, तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो प्रीवियस वीडियो आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। और एक काम और करना, आपको जल्दी जल्दी वीडियो चाहिए और जल्दी से सिलेबस कंप्लीट करवाना है तो आप कमेंट करना और वीडियो को लाइक करना एंड शेयर ज़रूर करना, ताकि मुझे और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिले। तो आंसर क्या है इसका, objectives बना बताने हैं हमें Entrepreneurial development programs के। तो सबसे पहला क्या है, to developed to develop and strengthen the entrepreneurial quality and motivation among the entrepreneur. जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनकी जो इंटरप्रेन्योरियल क्वालिटी है उसको बढ़ाने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए और मोटिवेशन देने के लिए एंटरप्रेन्योर को ये प्रोग्राम्स किए जाते हैं। उनकी डेवलपमेंट के लिए Entrepreneurial development programs करवाए जाते हैं, किए जाते हैं। नेक्स्ट क्या है, to analyse the environment concerned with the industry and business, यानी कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो बिजनेस हैं, वो उस वहाँ पे किस टाइप का एनवायरनमेंट होगा उसको एनालिसिस के लिए किए जाते हैं। Next, to select the product and development production, यानी कि प्रोडक्ट को कैसे सेलेक्ट करना है डेवलपमेंट के लिए और प्रोडक्शन के लिए, सेलेक्ट करने के लिए प्रोडक्ट को आ, किए जाते हैं। To formulate project report, project report की फॉर्मुलेशन के लिए किए जाते हैं। To know about the support for launching the enterprise, यानी कि किसी ने कोई इंटरप्राइज या उद्योग या कोई बिजनेस शुरू करना है, ऑर्गेनाइजेशन शुरू करना है, लॉन्च करना है, तो सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं ये। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, to know how the to ensure the provision of employment to the number of educated and skilled and semi skilled people, यानी कि प्रोविज़न एम्प्लॉयमेंट का जब भी कहीं पे कोई काम होता है, प्रोडक्शन होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाता है। तो ये क्या है, इंटर एम्प्लॉयमेंट प्रोविज़न के लिए for the educated skilled and semi skilled peoples के लिए प्रोवाइड करता है, उसके प्रोविज़न प्रोवाइड करता है। To provide basic managerial skill to the entrepreneur. Entrepreneur जो भी होते हैं, जो आदमी होते हैं जो कि एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, जो काम करना चाहते हैं, तो उसको एक स्किल प्रोवाइड करता है, मैनेजरियल स्किल, यानी कि कैसे मैनेज करना है। अगर वो कुछ प्रोडक्शन यूनिट लगाएगा तो उसका काम कैसे करना है, कैसे उसको मैनेज करना है, तो प्रोवाइड करते हैं मैनेजरियल स्किल को। नेक्स्ट क्या है, To let the entrepreneur know how the pros and cons being as entrepreneur, यानी कि एक एंटरप्रेन्योर बनने के बाद उसके क्या-क्या, अ, फ़ायदे हो सकते हैं और क्या-क्या नुकसान, प्रोज एंड कॉन्स क्या हो सकते हैं एज ए एंटरप्रेन्योर। नेक्स्ट क्या है, जो Entrepreneurial development programs, अ, अ, जो होते हैं डेवलप करते हैं better potential for the employment generation and wider dispersal of industrial ownership, यानी कि जो ये प्रोग्राम्स हैं एम्प्लॉयमेंट तो जनरेट करते ही करते हैं, साथ में इंडस्ट्रियल की ओनरशिप यानी कि उसका मालिक बनाते हैं। जो भी पर्सन जाते हैं इन प्रोग्राम्स में सीखते हैं, देन अपना वहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं, तो क्या है एक बिजनेस या एक, अ, जो प्रोग्राम है एक बिजनेस की, उसके पास में ओनरशिप आ जाएगी, उसका मालिक बन जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से Entrepreneurship development programs किए जाते हैं। नेक्स्ट, अ, क्वेश्चन भी इसी में कर लेते हैं। ठीक है, तो what are the barriers of entrepreneurship, यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप के लिए क्या-क्या बैरियर्स हैं, क्या-क्या रुकावट्स हैं। Then explain the cause of the entrepreneurial failure, यानी कि एंटरप्रेन्योरियल जो कि फेल होता है उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। एज ए एंटरप्रेन्योर अगर, अगर किसी ने, अ, लगाया है तो वो कोई भी बिजनेस करने वाला है वो फेल कैसे हो सकता है, किस किस कारणों की वजह से हो सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैनेजमेंट फैक्टर्स होते हैं, जिसमें कि incompetency, inexperience in a line, inexperience in a management. ठीक है, तो मैनेजमेंट करने में, अ, जो भी काम है सही से ना किया जाए मैनेज, तो उनकी वजह से भी फेल हो सकता है। ठीक है, सही से, अ, एक्सपीरियंस ना हो लाइन के द्वारा कंट्रोल करना, तो सब इनके द्वारा भी, अ, फेल हो सकता है एंटरप्रेन्योर। देन नेक्स्ट क्या, प्रोडक्शन फैक्टर, जो कि प्रोडक्शन को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि poor raw material, lack of technical know how, lack of production planning and control, frequent power cuts, frequent mechanical breakdown या मशीन जो ब्रेकडाउन हो रही हैं, labours, uh, problem, insufficient quality control, wastage in a material, high rate of rejection. तो ये प्रोडक्शन जो प्रोडक्शन को कंट्रोल करने वाले जो फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि रॉ मटेरियल, टेक्निकल, तो ये सब क्या है, प्रोडक्शन वाले फैक्टर्स हैं। अगर इनकी कमी से क्या होगा, अ, जो एंटरप्रेन्योर है फेल हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, हाई फिक्स्ड कॉस्ट, यानी कि फिक्स्ड कॉस्ट जो लगती है जब भी, अ, कोई प्रोडक्शन शुरू करते हैं तो उस दौरान क्या दो टाइप की कॉस्ट लगती हैं। एक तो लगती है फिक्स्ड कॉस्ट जो कि फिक्स होती है, दूसरी होती है वेरिएबल कॉस्ट जो कि वेरी करती है कितने नंबर्स ऑफ यूनिट हमने प्रोडक्शन करने हैं। फिक्स्ड कॉस्ट क्या है, ये कॉस्ट है, ये नंबर ऑफ क्वांटिटीज है। फिक्स्ड कॉस्ट का मतलब ये है कि जितना ये कॉस्ट लगेगी ये लगेगी ही लगेगी, चाहे एक यूनिट बनाओ, चाहे दस लगाओ, चाहे हज़ार बनाओ या एक लाख बनाओ, इतनी फिक्स्ड कॉस्ट तो लगे ही लगेगी। ठीक है, तो वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है, इसके बाद जो लगती है। ठीक है, देन, अ, यहाँ पे, अ, ये ना मतलब डीप में नहीं जाना आपको, तो इस तरीके से होता है।
तो ज़्यादा फिक्स्ड कॉस्ट हो, ज़्यादा फिक्स्ड कॉस्ट होगी तो हमें, अ, नंबर ऑफ यूनिट्स भी ज़्यादा प्रोड्यूस, मतलब फिक्स्ड कॉस्ट अगर ज़्यादा होगी तो उसकी वजह से भी मे भी हो सकता है कि एंटरप्रेन्योर फेल हो सकते हैं। तो क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, बिल्डिंग्स आ गई, अ, लैंड आ गई, क्योंकि ये फिक्स एक बार लगेगी लगेगी इतना, तो मशीन्स आ गई, ठीक है, या फिर जो एडमिनिस्ट्रेटिव है या जो भी, अ, ओवरहेड एक्सपेंडिचर है वो सारा फिक्स्ड कॉस्ट में आएगा, ठीक है। या मार्केट से क्या क्या बोरो ले रहे हैं, इंटरेस्ट पे क्या क्या चीज़ें हम ले रहे हैं, तो ये है नंबर ऑफ क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करती। अगर हम एक बनाए, दो बनाए, कितनी भी बनाए, ये उस पर डिपेंड नहीं करती, ये तो हमें लेना ही लेना पड़ेगा। तो फिक्स्ड कॉस्ट ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है, मार्केटिंग प्रॉब्लम। मार्केटिंग प्रॉब्लम में क्या है, competition from larger and already establish enterprise in the same line, यानी कि जो प्रोडक्ट हम बना रहे हैं उसी प्रोडक्ट को बनाने के लिए, अ, जिसने कोई और कॉम्पिटिटर आ गया, उसने क्या किया, एक बड़ा प्लांट लगा दिया, तो हायर रेट से प्रोडक्शन करेगा तो मे बी उसका जो प्रोडक्ट है कम कॉस्ट में बन के आएगा, तो इस वजह से भी मार्केटिंग प्रॉब्लम की वजह से भी फेल हो सकता है। Then low quality of the finished good, यानी कि जो बना रहे हैं प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट बन रहा है, बन के तैयार हो रहा है, वो उसकी क्वालिटी सही ना हो। Then recession या मंदी की, अ, सि-, अ, सिचुएशन आ जाए, उससे उसमें भी हो सकता है कि हमारा सेल ही नहीं हो रहा है मार्केट में। Then आती है फाइनेंशियल प्रॉब्लम। फाइनेंशियल, अ, प्रॉब्लम में क्या क्या जो पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं, सेल ऑन क्रेडिट, यानी कि क्या उधारी में चला जाना, ठीक है। Utilising short term funds for long term use, यानी कि शॉर्ट टर्म्स के जो फंड्स हैं उसको लॉन्ग, अ, टर्म के लिए यूज़ करना। Then wilful diversion of the funds for investment in assets not connected with production, ठीक है, यानी कि, अ, खुद अपनी विलफुल का मतलब अपनी इच्छा अनुसार डाइवर्स करना, यानी कि हमें जा लगाना था तो वहाँ पे लगा दिया कहीं और पे, ठीक है, प्रोडक्शन में का जो भी, अ, लगाना था कहीं और पे लगा दिया वो पैसा, तो उस वजह से भी हो सकता है कि सही से यूटिलाइजेशन पैसे का नहीं किया है। नेक्स्ट क्या है, neglect the business fraud and disaster. अगर मान लो बिजनेस को नेगलेक्ट करे, मार्केट को नेगलेक्ट करे, या फ्रॉड जो भी हो रहे हैं उसको नेगलेक्ट करे, या डिजास्टर यानी कि आपदा जो आती है, ठीक है, नेचुरल या जो भी जिस तरीके से आती है, नेचुरल भी हो सकती हैं, तो जो, अ, ये आती है कंडीशन, इनको हम नेगलेक्ट कर देते हैं, इन चीज़ों को ध्यान नहीं देते हैं, तो इन वजह से भी क्या हो सकता है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकती है, जिसकी वजह से एंटरप्रेन्योरियल फेल हो सकता है। तो ये डिस्कशन था, अ, जो बाकी क्वेश्चन है नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे, क्योंकि ज़्यादा वीडियो बड़ी हो जाती है, ठीक है, आपके लिए भी प्रॉब्लम ना हो। और वीडियो में कमेंट जरूर करना ताकि और मोट-, वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिले, और लाइक शेयर, अ, करना। Thank you, have a nice day.